नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका हमारी चैनल All Technical Solution में तो दोस्तो अगर आपकी पास Tata Sky या Tata Play का डिश्ख है और उसके सिंगनल अगर लॉस्ट हो गए हो तो आप घर बेटे अपने मोबाइल के जरीए इन सिंगनल्स को FIND करके किस तरह से सेट कर सकते हैं यह हम आज की ओडियो में आपको यहापे डेटेल में बताने वाले हैं तो दोस्तो इसके लिए आपको यह Set Finder नाम का एप आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके लिए मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा नहीं तो यह एप आपको प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगा तो आप वहां से भी से डाउनलोड कर सकते हूँ तो अभी मैं इस एप को ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है तो चलिए मैं इस एप को ओपन करके लेता हूँ तो दोस्तो इसे ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस यहाँ पर आने वाला है तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने mobile का location या GPS का जो option है उसे यहाँ पे on करके लेना है क्योंकि without आपका mobile का location on किये यह app काम नहीं करेगा तो मैं अपने mobile का location यहाँ पे on करके लेता हूँ उसके बाद मुझे यहाँ पे नीचे get started से एक button मिल रहा है तो मुझे यहाँ पे प्रेस करके लेना है उसके बाद दोस्तों आपके समने कुछ adds आएंगे इन्हें आप skip कर दीजे उसके बाद आपके समने इस तरह का एक page आएगा और यहाँ पे आपको बहुत सरे options देखने को मिलेगे जैसे कि यहाँ पे satellite finder, air satellite, compass, in kilometer, level meter लेकिन आपको यहाँ पे सबसे पहले वाला जो satellite finder है वहाँ पे click करके लेना है तो दोस्तो उसके बाद आपके समने इस तरह का एक page यहाँ पे आने वाला है तो दोस्तो अगर आपको अपने Tata Sky के signals find करने है तो आपको यहाँ पे simply three steps follow करने होंगे और यह सारे steps में आपको पूरे detail में यहाँ पे बताने वाला हूँ तो हमारा step number one है वो है dish का satellite set करना तो यहाँ पे आपको six seven जहाँ पे लिखाओ मिल रहा है वहाँ पे आपको click करके लेना है वहाँ पे आपको सारे satellites की list मिलने वाली है तो मैं यहाँ पे click करके लेता हूँ तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते कि यहाँ पे आपको बहुत बड़ी satellites की list यहाँ पे दिख रहे हैं तो हमें यहाँ पे अलग-अलग dish के लिए अलग-अलग satellite set करना पड़ता है जैसे कि आज हम Tata Sky का setting करने वाले तो इसके लिए मुझे यहाँ पे Inset 4A या Gset 10 यह दोनों में से एक satellite यहाँ पे find करके उसे यहाँ पे set करना पड़ेगा तो मुझे यहाँ पे Inset 4 यह भी satellite मिल गया है और मुझे यहाँ पे Gset 10 यह भी satellite यहाँ पे मिल गया है तो आप इन दोनों में से किसी भी एक satellite को यहाँ पे set कर लिजे तो मैं यहाँ पे G-set 10 को set करके लिए तो और आप यहाँ पे देख सकती कि मेरा G-set 10 यहाँ पे set हो गया है उसके बाद दोस्तो यह हमारा step number 1 पुरा complete हो गया है और उसके बाद हमारा step number 2 है वो है dish का inclination set करना तो यह set कैसे करना है यह मैं आपको पुरा detail में यहाँ पे बतानी जा रहा हूँ आप यहाँ पे ध्यान से देखिए तो आपको यहाँ पे एक dish का छोटा सा icon दिख रहा है वहाँ पे आपको inclination दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे 68 degree इतना inclination मिल रहा है तो आपको यह setting कैसे करना है यह मैं आपको अभी detail में बता दो तो यह setting करने के लिए आपको simply अपने dish के पिछले हिस्से में जाना होगा तो मैं यहाँ पे अपने dish के पिछले हिस्से में जाता हूँ वहाँ पे मुझे बहुत सारे measurements यहाँ पे मिल रहे तो यहाँ पे आपको 68 degree यह angle maintain करने के लिए nut ball को धेला करना होगा और exactly 68 पे अपने dish को set करके nut ball को tight करके लेना है उसके बाद दोस्तो आपका यह inclination का setting यहाँ पर पूरा हो गया दोस्तो बहुत ही simple setting है इसका तो यहाँ पे हमारा step number 2 भी complete हो गया उसके बाद हमारा step number 3 है azimute का setting करना तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मुझे azimute builder है 155 degree azimute मतलब हमारे dish के direction set करना जो कि हमारा सबसे important process है तो उसे set करने के लिए आप यहाँ पे वीडियो ध्यान से देखिए तो आपको सबसे फिले अपने dish के ऊपर इस तरह से खड़े होना है और अपने mobile को अपने हाथ में पूरी तरह से horizontal रखना है क्योंकि दोस्तों अगर आप अपने mobile को horizontal नहीं रखते हो तो यह app आपको सही से direction नहीं दिखाएगा तो आप अपने mobile को पूरी तरह से horizontal रखिए या आप इसे जमिन पे भी रखेगे तो भी चलेगा और उसके बाद आपको यहाँ पे एक notification मिलेगा Turn the antenna 19 degree to the right तो यह आपको बता रहेगे आपको अपने mobile को 19 या 20 degree तक right में rotate करती जाना है और आपको यह भी समझ नहीं आ रहे है तो मैं आपको simple तरीका बता दो आपको यह नीचे जो बड़ा circle मिल रहे है वहाँ पे आपको एक satellite का sign मिल रहे है आपको इस sign को यह जो dish का sign है उसका जो hand है इसके साथ match करना पड़ेगा और जहाँ पे दोस्तों यह दोनों sign एक line में आ जाते मतलब यह dish का जो hand है वो satellite के इस line के साथ align हो जाता है या match हो जाता है वही आपके dish की सही direction होने वाली है और दोस्तों इसके लिए आपको अपने mobile को थोड़ा सा right में rotate करती जाना है और इन दोनों sign को एक line में यहाँ पे लाना है और जैसे ही आप इसे एक line में ला रहे है उपर की value भी यहाँ पे कम होती जा रही है और exactly say direction में आने के बाद आपको उपर perfect ऐसा एक message देखने को मिलता है तो जहाँ पे आपको यह perfect message देखता है और यह दोनों sign यहाँ पे एक line में match हो जाते वही आपके dish की exactly direction यहाँ पे होने वाली है और उसे direction में आपको अपने dish को set करना है जैसे कि आप अभी देख सकते ही कि मेरा dish यहाँ पे थोड़ा सा left में है तो मुझे अपने dish को थोड़ा सा right में इस mobile के direction में यहाँ पे थोड़ा सा rotate करना पड़ेगा तो जैसे ही मैं अपने dish को right में rotate करता हूँ और इस mobile के direction के साथ match करता हूँ वहाँ पे मेरा azimute का setting पूरा हो जाएगा और मेरे sire channel से आपे आ जाएगे तो दोस्तों यह हमारा azimute का 3 number का setting पूरा होएगा है उसके बाद दोस्तों हमें और एक simple सा यहाँ पे tweak करना पड़ेगा इस setting को बोलते LNB या polarization का setting अगर आपका dish का setting करने के बाद भी आपके सारी channels नहीं आ रहे या आपके dish के frequency थोड़ी सी कम है तो आपको अपने LNB को थोड़ा सा right में tweak करना है बहुत ही धीरे धीरे से आपको अपने LNB को rotate करते जाना है और simultaneously आपको अपने frequency को भी check करना है और जहाँ पे आपको highest frequency बिलती है वहाँ पे आपको अपने LNB को set करके लेना है उसके बाद आपके सारी channel से आपे आ जाएंगे तो दोस्तो इस तरह से अगर आप ये सारे settings करते हो तो आपके dish के signal से आपे definitely आ जाएंगे तो दोस्तो वीडियो अगर पसंद आते हैं तो वीडियो को like कीज़े और ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीज़े चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीज़े धन्यवाद